आईपीएल 2020 के एलिमिनेटर मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ करारी हार के बाद एक बार फिर RCB यानी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम फाइनल की रेस से बाहर हो चुकी है। RCB की इस करारी हार के बाद एक बार फिर उन तमाम लोगों की भविष्यवाणी सच साबित हो गई। जो लोग विराट कोहली को लेकर दावा करते हैं कि विराट की कप्तानी के दौरान आईपीएल में RCB की टीम कभी नहीं चैंपियन बनेगी। आपको बता दें कि पहले बल्लेबाजी करने उतरी RCB की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। नॉकआउट मुकाबले में RCB की टीम को स्टार बल्लेबाज एबी डिविलियर्स विराट कोहली, मोइन अली, देवदत्त पडिक्कल और आरोन फिंच जैसे दिग्गज बल्लेबाजों से आक्रामक पारी की उम्मीद थी। लेकिन RCB की तरफ़ से पारी की शुरुआत करने आए देवदत्त पडिक्कल मात्र एक रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद छह रन के निजी स्कोर पर विराट कोहली भी चलते बने। हालाँकि इसके बाद आरोन फिंच ने कुछ देर तक संघर्ष किया। पारी के ग्यारहवें ओवर में कुल छप्पन रन के स्कोर पर आरोन फिंच भी आउट हो गए। RCB की तरफ़ से एकमात्र बल्लेबाज एबी डिविलियर्स ने डटकर सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाजों का मुकाबला किया। विराट कोहली, देवदत्त पडिक्कल और आरोन फिंच जैसे दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने आए एबी डिविलियर्स बेहद ही आक्रामक पारी खेली। जी हाँ, डिविलियर्स की आक्रामक पारी के बदौलत ही RCB की टीम 131 रन का स्कोर खड़ा करने में कामयाब रही। जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ़ से रिद्धिमान साहा की जगह बल्लेबाजी करने आए श्रीवत्स गोस्वामी बिना खाता खोले ही आउट हो गए। हालाँकि सनराइजर्स हैदराबाद के लिए अच्छी बात यह रही कि गोस्वामी के सस्ते में आउट होने के बाद David Warner, Manish Pandey, Kane Williamson और जेसन होल्डर ने शानदार बल्लेबाजी की। अब IPL 2020 का दूसरा क्वालिफायर मैच सनराइजर्स हैदराबाद और दिल्ली कैपिटल्स के बीच 8 नवंबर को खेला जाएगा।